नमस्कार, राधे राधे। मैं अर्जुन राजौरिया आपके अपने ही यूट्यूब चैनल HAMARI COACHING में आपका हार्दिक अभिनंदन और बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि हमने पिछले वीडियोज में अध्ययन किया था trigonometry की 8.1 और 8.2 के बारे में, आज उसी को आगे बढ़ाते हुए जो नई पुस्तक है, अपने नया सिलेबस है, उसमें 8.3 है और पुराने सिलेबस में 8.4 है, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। और यहाँ से एक क्वेश्चन डेफिनेट पूछा जाएगा और वो भी टोटल 4 नंबर का आएगा। देखिए क्वेश्चन किस प्रकार से होगा। आपको दिया जाएगा निम्नलिखित सर्वसमिकाओं की सहायता से सिद्ध कीजिए। अब आपको ऐसे क्वेश्चन के दो भाग दिए जाएंगे, जिसमें एक भाग को अपन कहते हैं एलएचएस, एक भाग को अपन कहते हैं क्या, आरएचएस। एलएचएस का मतलब होता है लेफ्ट हैंड साइड, आरएचएस का मतलब राइट हैंड साइड। आपको क्वेश्चन को सिद्ध करने के लिए आप या तो एलएचएस ले सकते हो या आरएचएस, जो भी आपकी इच्छा है। एलएचएस लेने पर आरएचएस के बराबर लाना रहता है। अब क्वेश्चन किस प्रकार से करना है आपको एग्जाम में, आपको लिखना है सबसे पहले एलएचएस लेने पर, या अगर आप आरएचएस ले रहे हो तो आरएचएस लेने पर। एलएचएस लेने पर जैसे मैंने अपन ने एलएचएस लिया तो क्वेश्चन में देखो क्या दिया हुआ है अपने को, दिया हुआ है cosec theta minus cot theta, इसका क्या दिया हुआ है होल स्क्वायर, ऐसे एज इट इज लिख लेना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से सर्वसमिकाएं लगाना स्टार्ट करना है। अब मैंने सर्वसमिकाओं के बारे में आपको पहले से डिटेल में बता दिया था, इसके बारे में आप हमारे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। देखिए सर्वसमिका क्या है, कि आप इस कोसेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कोसेक थीटा बराबर होता है आपके पास में वन अपॉन में साइन थीटा, और इसी प्रकार कोट थीटा है, इस कोट थीटा को आप क्या लिख सकते हो, कोस बटे हुए में साइन, इसको आप क्या लिखोगे, कोस बटे हुए में साइन। इस प्रकार से आपको सर्वसमिकाएं लिखते हुए चलना है। देखते हैं, देखिए कोसेक को क्या लिखा, वन अपॉन में साइन, और कोट को क्या लिखा आपने, कोस बटे हुए में साइन, साथ में इसके क्या लगा हुआ था, स्क्वायर। यहां से एलसीएम लेना है तो एलसीएम आपको पता है जब नीचे वाली संख्या सेम होती है तो एलसीएम वो का वो ऐसे के ऐसे आ जाएगा। यहां से ऊपर रहेगा आपके पास में वन माइनस कोस थीटा का होल स्क्वायर। अब आपको पता है वन माइनस कोस थीटा के पूरे के ऊपर स्क्वायर लग रहा है, इसका मतलब मैं इसी को कितने टाइम लिख सकता हूँ, टू टाइम लिख सकता हूँ, मतलब वन माइनस कोस थीटा के ऊपर लग रहा है स्क्वायर, और इधर ऐसा लिख सकता हूँ कि इसको साइन स्क्वायर थीटा। अब यहाँ से इसको कुछ और सर्वसमिका लगानी पड़ेगी क्योंकि ये अभी भी इसके बराबर नहीं हुआ है, तो आपको साइन स्क्वायर की और सर्वसमिका याद होगी, मैंने आपको लिखवाई थी प्यारे बच्चों, किसमें हमने पढ़ा था कि जो साइन स्क्वायर थीटा है वो किसके बराबर होता है, one minus cos square theta के। ये हमने पिछले वीडियो में देखा था। देखिए आगे स्टार्ट करते हैं, तो ये वन माइनस कोस स्क्वायर ऐसा कैसा रहेगा आपके पास में, और साइन स्क्वायर की जगह मैं क्या पुट कर रहा हूँ, one minus cos square theta. बच्चों क्या एक को एक का स्क्वायर मान सकते हैं? यहाँ देखिए A square minus B square की कोई सर्वसमिका लग सकती है। देखिए आपने पढ़ा होगा, बचपन में भी पढ़ाया जाता है इसके बारे में, A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के बारे में। यहाँ से आप वन माइनस कोस स्क्वायर यानी A square minus B square को इस रूप में लिखेंगे। तो यहाँ से नेक्स्ट स्टेप में अपने पास में क्या आने वाला है, वन माइनस कोस थीटा का होल स्क्वायर और इसको लिखेंगे ए प्लस बी मतलब एक की जगह तो एक प्लस कोस थीटा। इसी प्रकार ए माइनस बी यानी एक माइनस कोस थीटा। अब देखिए यहाँ पर वन माइनस कोस थीटा दो बार है और ये कितने टाइम है, वन टाइम, यानी इससे इसकी एक पावर कट जाएगी और ये इसके बराबर आ गया। यही क्या आपके पास में आंसर लाना था क्या, ये क्या हो गया, किसके बराबर हो गया, इसलिए इसको लिख देंगे बराबर आर एच एस। और इस प्रकार से आपको क्वेश्चन को क्या करना है, प्रूव करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए देखते हैं। देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो किस प्रकार है, आपको दिया हुआ है कोस थीटा अपॉन में क्या है, one plus sine theta plus sine theta, one plus sine theta upon में क्या दे रखा है, कोस थीटा, और इक्वल में इसके क्या प्रूव करना है आपको, टू सेक थीटा। इसी प्रकार से करेंगे, क्या करना है अपने को, एक पार्ट लेना है एल एच एस और एक है आर एच एस। आप क्या करेंगे, वापस से वैसे लिखेंगे, क्या लेने पर, एल एच एस लेने पर, और एल एच एस लेने के बाद में आप पहले स्टेप को ऐसे कैसे एज it is put करना है आपको, one plus sine theta plus ये क्या होगा, one plus sine theta upon में कोस थीटा कर लिया। इसके बाद में जब भी कोई फ्रैक्शन आता है इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको एलसीएम लेना है, और एलसीएम के लिए अगर कोई सेम संख्या नहीं है तो एक ट्रिक याद रखनी है आपको, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, यानी नीचे वाली संख्या को नीचे वाले से मल्टीप्लाई, मतलब क्या बन जाएगा अपने पास में कोस थीटा इंटू में वन प्लस साइन थीटा। आपको पता होगा इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो कोस को कोस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा आपके पास में, ये हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा प्लस इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाली संख्या या ये वाला जो पद है वो कितनी बार आ गया, दो बार, मतलब वन प्लस साइन थीटा आपके पास में कितने टाइम्स आ गया, टू टाइम्स। अब यहाँ से आप देखिए वन प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर है। प्यारे बच्चों आपने एक सर्वसमिका पढ़ी होगी, क्या ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus का टू ए बी। ये भी मैंने आपको सर्वसमिका बता दी थी आपके पिछले वीडियोस में। देखिए इसके अंदर करना क्या है, ये पहला स्टेप आपके पास में ऐसा कैसा आएगा, मतलब आएगा आपके पास में कोस स्क्वायर थीटा प्लस इसको इस सर्वसमिका के रूप से सोल्व करते हैं तो ए स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर एक प्लस साइन स्क्वायर और प्लस का टू ए बी मतलब आपके पास में क्या आएगा टू साइन थीटा अपॉन में ये स्टेप क्या आ जाएगी ऐसे कैसे।
अब आगे हम देखें तो आपको एक और सर्वसमिका के ज्ञान होना चाहिए। क्या है बताओ, sine square theta plus cos square theta. इस सर्वसमिका के बारे में अपन ने पढ़ा था कि sine square plus cos square की वैल्यू कितनी होती है, एक। तो जहां कहीं भी अपने को sine square plus cos square मिलेगा उसकी जगह कितना रखेंगे अपन, एक रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर तो है कोस स्क्वायर प्लस यहाँ पर कितना है साइन स्क्वायर, तो sine square plus cos square की जगह कितना पुट करेंगे अपन, एक। तो देखिए यहाँ पर अपन रखेंगे इसकी जगह एक, फिर एक पहले से अपने पास में यहाँ मौजूद है तो ये वाला एक आ जाएगा, और प्लस का क्या रह जाएगा ऊपर अपने पास में टू साइन थीटा, और नीचे वाली जो स्टेप है वो क्या दे रखी है आपको, क्या दे रखी है कोस थीटा अपॉन में क्या दे रखा है वन प्लस साइन थीटा। ये ऐसे कैसे पुट कर देंगे। अब यहाँ से देखो वन और वन कितने हो गए आपके पास में, ये आ जाएंगे two plus two sine theta upon में कोस थीटा और वन प्लस साइन थीटा ऐसे के ऐसे। यहाँ देखिए प्यारे बच्चों क्या दो कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे दो को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ तो बचेगा वन प्लस साइन थीटा और अपॉन में आपके पास में क्या रह जाएगा कोस थीटा और वन प्लस साइन थीटा। प्यारे विद्यार्थियों देखिए क्या कोई स्टेप सेम आ रही है, क्या सेम स्टेप आ रही है, तो इसको अपन क्या कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, यानी ये इससे क्या हो जाएगा कट हो जाएगा, तो अपने पास में केवल क्या रिमेन रहेगा, वो रहेगा टू अपॉन में कोस थीटा। इस टू अपॉन कोस थीटा मैंने यहाँ पर एक सर्वसमिका, बस ये लास्ट सर्वसमिका है, देखिए ये क्वेश्चन हो जाएगा अब जल्दी से। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या टू इंटू वन अपॉन में कोस थीटा, और आपको पता है वन अपॉन कोस थीटा बराबर में क्या होगा बताओ, सेक थीटा, यानी जहां कहीं भी वन अपॉन कोस थीटा होगा उसकी जगह हम क्या रखेंगे, सेक थीटा रखेंगे। मैं जैसे ही यहाँ पर ये टू ऐसा कैसा और इस वन अपॉन कोस थीटा की जगह क्या पुट कर दूंगा सेक थीटा, तो ये क्या बन जाएगा सेक थीटा बन जाएगा। क्या अपने को यही आंसर लाना था, क्या हो गया अपना आंसर, बराबर में क्या हो जाएगा बताओ आर एच एस, और ये क्या हो गया अपने पास में हेंस प्रूव। इस प्रकार अपने को क्या करना है, क्वेश्चन करना है। प्यारे विद्यार्थियों जो आगे के अपने क्वेश्चन होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। अगर आप हमारे को आपको वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।